सो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? मैं हूं आपका दोस्त प्रदीप एंड स्वागत करता हूं PRADEEP GIRI UPDATE पे। सो गाइस, अब लास्ट के कुछ ही दिन बचे हुए हैं, तो कुछ बच्चों ने मुझसे बोला कि सर अगर हमें 150 प्लस लास्ट के टाइम में स्कोर करना है तो हम ऐसा क्या करें जिसके कारण हमारा 150 प्लस चला जाए। तो देखो गाइस, अगर आपका टारगेट बहुत अच्छा है, बहुत ज़्यादा है, तो आपको तो पहले से कुछ दिनों पहले से स्टडी करना चाहिए। बट गाइस मैं बोल रहा हूँ हर दिन जितना ही जितने दिन बचे हैं ना उसमें बहुत कुछ किया जा सकता है। अगर कुछ लोग बोल रहे हैं नहीं भाई इतने दिन में कुछ नहीं हो सकता, नहीं, करके तो देखो ना, करके तो ट्राई तो करो यार, ट्राई करने में क्या जाता है। तो एक बार जैसा मैं बता रहा हूँ वैसा फॉलो करो, हो सकता है कुछ चीजें अच्छी हो जाए। सो गाइस अगर आपका टारगेट 150 प्लस है, सो गाइस सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, रिवीजन। रिवीजन किसका करना पड़ेगा, फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया, केमिस्ट्री के बाद फिजिक्स और केमिस्ट्री के और मैथ के जितने मैथ के जितने शॉर्टकट हैं वो सभी याद कर लो। फिजिक्स एंड केमिस्ट्री के जो न्यूमेरिकल्स के जो फॉर्मूले हैं, जो फॉर्मूले जो छोटे छोटे फॉर्मूले हैं या जो छोटे छोटे शॉर्टकट के आपने नोट्स बनाए होंगे वो सभी बाय हार्ट कर लो। जितने चैप्टर है, क्योंकि ऑलरेडी वेटेज आप सभी को पता है, अगर नहीं पता तो बोलोगे तो मैं बना के दे दूंगा, तो वो सभी चीजें कर लो। ओके, और इसके साथ ही गाइस मैं आपको बोलूंगा बायो, जिसका बायो होगा, बायो के लिए आपके क्या करना, आपको क्या करना पड़ेगा, जो गवर्नमेंट की जो टेक्स्ट बुक होगी, जो आप अपना है गवर्नमेंट की जो टेक्स्ट बुक है, उसको आप एकदम टाइम लगा लो, टाइम कर लो कि यार मुझे इतने घंटे में इतना चैप्टर रीड करके कंप्लीट करना है, उसको रट्टा नहीं मारना है, उसको रटना नहीं है, उसको बस एक बार पढ़ो, एक बार पढ़ो, जितना हो सकता है उतने चैप्टर को पढ़ पढ़ के कंप्लीट करो। इसके बाद guys previous years question paper, previous years question paper guys अब इतना तो टाइम है नहीं कि पूरे के पूरे प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन पेपर को आप सॉल्व कर डालोगे, 10-12 साल के या 6-7 साल के सभी क्वेश्चंस को सॉल्व करोगे, ऐसा तो कुछ होने वाला नहीं। तो एक सिंपल सा चीज क्या करो पता है, हर टॉपिक के हर टॉपिक के 2 से 3, 3, 3 से 4, ज्यादा 3 से 4 सभी क्वेश्चंस को ले लेके उससे रिलेटेड शॉर्टकट, उससे रिलेटेड फॉर्मूले, उन सभी को बाय हार्ट करो, उनकी प्रैक्टिस करो, क्योंकि उससे रिलेटेड अगर कुछ भी आया तो आराम से क्या कर सकते हो आप, सॉल्व कर सकते हो या उसका आंसर दे सकते हो। और बाकी दुक्का कैसे मारना है वो प्रदीप सर ने तो बताया ही है ना। Then guys math and biology, देखो मैथ एंड बायोलॉजी आप सभी को पता है कि सबसे ज्यादा मार्क्स इसी का है, इसी का है। और अगर जिसका पीसीबी होगा उसके लिए सबसे ज्यादा स्कोर अगर वो बायो में करता है तो अब तो भाई बहुत मजा आ जाएगा उसको उसके परसेंटाइल में। और अगर जिसका पीसीएम है, अगर मैथ में अच्छा स्कोर करेगा तो अच्छा खासा मजा उसको उसके परसेंटाइल में आएगा। इसीलिए मैं बोलूंगा कि अगर आपने टारगेट बनाया होगा कि लास्ट के टाइम मुझे, देखो आप कुछ लोग बोलेंगे अरे इतना घंटा पढ़ना है, भाई पढ़ना ही पड़ेगा, मैं ऐसा नहीं बोल रहा कि नहीं पढ़ो, पढ़ना ही पड़ेगा, टाइम देना ही पड़ेगा। अगर आप दिन के 10 से 12 घंटे दे रहे हो पढ़ने के लिए या 10 घंटे दे रहे हो, अब बहुत लोगों को झटका लग जाएगा सर इतना करना पड़ेगा यार। आप चलो जितना भी आप घंटे पढ़ रहे हो आपके अकॉर्डिंग है, मैं तो अपना मैं अपने तरीके की चीजें बता रहा हूँ। तो अगर आप जितने भी घंटे पढ़ रहे हो उसका हाफ घंटा, मतलब आधा घंटा, अगर आप 6 घंटे पढ़ रहे हो तो 3 घंटा आपको आपके मैथ, अगर आपका बायो होगा तो बायो को देना है। अगर आप 10 घंटे पढ़ रहे हो तो आपको 5 घंटा मैथ या बायो को देना ही है, क्योंकि सबसे ज्यादा अगर आपने उसमें स्कोर कर लिया ना यार तो आपको संभाल लेगा बाकी चीजें। इसके बाद गाइस रिवीजन जितना आपका अभी तक हो चुका है, नोट्स आपने छोटे छोटे नोट्स बनाए होंगे ना, सभी चीजें की होगी, अगर नहीं भी किया होगा तो जो जो चीजें अभी कर रहे हो उसके ऊपर वाली जो चीजें मैंने बताई उसको रिवाइज भी करते जाओ। शाम को एक टाइम बना लो कि इस टाइम पे मुझे इन चीजों को क्या करना है, रिवाइज करना है। दिन भर आपने जो भी किया शाम को रिवाइज कर लो, अगर पीछे कुछ चीजें किया तो उनको रिवाइज कर लो, ओके। और गाइस आपके दिमाग में और भी कोई क्वेश्चन चल रहा है तो कॉमेंट में लिख के मुझसे पूछ सकते हो, क्योंकि अब mht cet से रिलेटेड छोटी छोटी चीजें मैं एंड राहुल सर आपको पहुंचाने वाले हैं, और साथ में हमारे ओमकार सर है जो बैकग्राउंड में काम कर रहे हैं और अभी दांत दिखा के पाठक जी हंस रहे हैं। Thank you so much guys and जय हिंद दोस्तों।